नमस्कार। इस वीडियो में बार बार पेशाब आना, रात में पेशाब करने के लिए बार बार उठना, पेशाब का देर से निकलना और जलन भी होना, पानी कम पीने के बावजूद बार बार पेशाब लगने के रोग को ठीक करने की कुछ मुख्य होम्योपैथिक दवा बताया जा रहा है। तो आइए समझते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरा हर वीडियो आप तक पहुंच सके। बार बार पेशाब जाने के लक्षणों में निम्नलिखित औषधियाँ का प्रयोग करना चाहिए। ध्यान रहे कि लक्षण मिलने पर ही उस दवा का उपयोग से रोग जड़ से ठीक होगा। सबसे पहली दवा है pulsatilla थर्टी पोटेंसी में बार बार पेशाब जाना, लेटने पर पेशाब जाने की इच्छा बढ़ जाना, मूत्र त्याग के समय तथा बाद में मूत्र मार्ग के मुख में जलन होना, मूत्र त्याग के पश्चात मूत्राशय में ऐंठन के साथ दर्द होना, रोगी द्वारा मूत्राशय पर ही ध्यान केंद्रित रहना, ध्यान हटने पर पेशाब का अपने आप निकल जाना। इसलिए रोगी हमेशा मूत्राशय पर ही ध्यान टिकाए रखता है कि पेशाब ना निकले ना निकले। ध्यान हटता है तो पेशाब थोड़ा सा अपने आप निकल जाता है। ऐसा लक्षण में आप pulsatilla थर्टी पोटेंसी की दो बूंद दिन में दो बार सुबह और शाम जीभ पर टपकाएं, लाभ मिल जाएगा। दूसरी दवा है sabal serrulata मदर टिंचर। रात के समय पेशाब करने के लिए बार बार उठने की शिकायत में हितकर है। प्रोस्टेट ग्रंथि के बढ़ जाने के कारण पेशाब के बार बार तथा रुक रुक कर आने के लक्षणों में इस औषधि का मूल अर्क अर्थात मदर टिंचर का यूज करने से, इस्तेमाल करने से बहुत अधिक लाभ मिल जाता है। ऐसे लक्षण में आप पाँच बूंद एक चौथाई कप पानी में डालकर दिन में दो बार सुबह और शाम पिएं, sabal serrulata, लाभ मिल जाएगा। अगली दवा है Nux Vomica थर्टी पोटेंसी। अपच के कारण, बदहजमी के कारण अगर बार बार पेशाब जाने की शिकायत है तो ऐसे में Nux Vomica थर्टी पोटेंसी रात में सोने से पहले दो बूंद जीभ पर टपकाएं, लाभ मिलेगा। argentum nitricum थर्टी पोटेंसी, पानी कम पीने के बावजूद बार बार अधिक मात्रा में पेशाब लगना, ऐसे में argentum nitricum थर्टी पोटेंसी लाभ देता है। Kali Carb थर्टी पोटेंसी, रात में पेशाब करने के लिए बार बार उठना परंतु पेशाब होने के लिए काफी देर तक प्रतीक्षा करना जैसा लक्षण मिलता है। अगर ऐसा लक्षण मिले तो आप Kali Carb थर्टी पोटेंसी की दो बूंद सुबह और शाम जीभ पर टपकाएं, लाभ मिलेगा। causticum थर्टी पोटेंसी, वृद्ध व्यक्तियों में रात में बार बार पेशाब जाने की इच्छा में बहुत ही अच्छा ये काम करता है। अगर व्यक्ति वृद्ध है और रात में बार बार पेशाब करने के लिए जाना पड़ रहा है तो एक बार causticum थर्टी पोटेंसी का प्रयोग जरूर करना चाहिए।
इग्निसिया 200 पोटेंसी, हिस्टीरिया ग्रस्त रोगी के बार बार पेशाब जाने की इच्छा में बहुत लाभ करता है। अगर रोगी को बार बार पेशाब जाना पड़ रहा है, साथ में हिस्टीरिया का इतिहास है, तो इग्निसिया 200 पोटेंसी से लाभ मिलेगा। इक्विसेटम मदर टिंचर, पेशाब जाने की तीव्र इच्छा का लगातार बने रहना, पेशाब कर चुकने पर भी ऐसा लगना कि मूत्राशय मूत्र से भरा हुआ है, पेशाब करने के बाद भी राहत ना मिलना, मूत्राशय में दर्द होना, मूत्र त्याग की उत्कृष्ट इच्छा होने पर भी मूत्र का बहुत कम मात्रा में निकलना, पेशाब बहुत जोर से लगा हुआ है, इच्छा बहुत कर रहा है करने का, करने जाते हैं तो थोड़ा मात्रा में निकलता है। मूत्र त्याग के पश्चात दर्द का अनुभव, मूत्राशय में दर्द तथा वृद्ध लोगों में पेशाब जाने की इच्छा का हर समय बना रहना जैसे लक्षण में इक्विसेटम मदर टिंचर लाभ देगा। ऐसे लक्षण में इक्विसेटम की 10 बूंद आधे कप पानी में डालकर दिन में दो बार सुबह और शाम जरूर पिएं, लाभ मिल जाता है। लिलियम ट्रिगिनम मदर टिंचर या फिर 30 पोटेंसी, पेशाब जाने की तीव्र इच्छा तथा जननांग पर भार का अनुभव जैसे लक्षण में यह लाभ देता है। आप ऐसे में मदर टिंचर या 30 पोटेंसी दोनों में से किसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्त्रियों के लिए यह विशेष हितकर है यह दवा लिलियम ट्रिगनम। हाइड्रोफोबियम 200, बहते हुए पानी को देखकर पेशाब करने की इच्छा अगर उत्पन्न हो जाए तो ऐसे लक्षण में हाइड्रोफोबिनम 200 पोटेंसी लाभ देता है। सल्फर 1 एम या फिर कैंथेरिस 30 पोटेंसी, यदि हाइड्रोफोबिनम से लाभ ना हो और ऐसा लक्षण में मिले तो आप सल्फर 1 एम का प्रयोग या कैंथेरिस 30 पोटेंसी का प्रयोग एक बार करके जरूर देखें, लाभ मिल जाता है। थूजा 30 पोटेंसी, पेशाब जाने की तीव्र इच्छा का बार बार होना, पेशाब किए बिना रुक ना पाना, परंतु पेशाब की धार कमजोर होना, पेशाब कर चुकने के बाद ऐसा अनुभव होना कि मूत्र मार्ग में अभी भी एक बूंद दो बूंद शेष पेशाब रह गई है, इन लक्षण के साथ अगर रोगी को चक्कर आए, ऐसी अवस्था में आपको थूजा 30 पोटेंसी का प्रयोग करना है, आपको लाभ देगा। पेट्रोसिलिनम 30 पोटेंसी, पेशाब जाने की एकदम तीव्र इच्छा होना, परंतु यदि पेशाब करने के लिए बैठा ना जाए तो पेशाब का अपने आप निकल जाना तथा मूत्र मार्ग में काटने जैसा दर्द होना जैसे लक्षण में पेट्रोसिलिनम 30 पोटेंसी लाभ देगा। ऐसे लक्षण में दो बूंद सुबह और शाम जीभ पर पेट्रोसिलिनम लेना है। नाइट्रम म्यूर 30 पोटेंसी, पेशाब करने की तीव्र इच्छा होने पर भी पेशाब का बहुत कम मात्रा में निकलना जैसे लक्षण में नाइट्रोम्यूर 30 पोटेंसी का उपयोग एक बार अवश्य करें। कोनियम 30 पोटेंसी, जरायु के स्नायु शूल में पेशाब करने की तीव्र इच्छा का निरंतर बना रहना जैसे लक्षण में कोनियम लाभ देगा। यह औषधि भी स्त्रियों के लिए विशेष हितकर है, बहुत लाभ देता है। अर्जेंटम मेट सिक्स एक्स, मल तथा मूत्र दोनों की तीव्र इच्छा होने पर इस औषधि का स्मरण करना चाहिए। अगर पेशाब करने की भी इच्छा बना रहे, मल जाने की भी इच्छा बना रहे, दोनों एक साथ बना रहे, तो argentum met six X potency की चार गोली मुंह में लेकर चूसे आप, दिन में दो बार लाभ मिल जाएगा। यहाँ करीब करीब मैंने हर लक्षण को डिस्क्राइब कर दिया है। फिर भी अगर आपको कोई अन्य लक्षण हो या आपको लक्षण समझ में ना आए तो वीडियो के अंत में मैंने मोबाइल नंबर दिया है, आप हमसे संपर्क करके पूछ सकते हैं। क्योंकि कुछ लक्षण ऐसे होते हैं जिसका आपको पता नहीं लगेगा या आप कंफ्यूज हो जाएंगे दो तीन मेडिसिन के बीच में, तो ऐसे में आपकी मदद डॉक्टर ही कर सकेंगे।